कासगंज में मरीजों की जान से खिलवाड़ हो रहा है। बिना रजिस्ट्रेशन के चल रहा है यहां पर एक नर्सिंग होम जिसका नाम है काव्या नर्सिंग होम। जी हां, स्वास्थ्य विभाग की मिलीभगत से नर्सिंग होम चल रहा है। बिना रजिस्ट्रेशन के मरीजों का धड़ल्ले से इलाज हो रहा है। किसी मरीज के साथ कोई अनहोनी हो जाए तो अचरज नहीं। शहर के मिशन चौराहे पर चल रहा है काव्या नर्सिंग होम। नियमों को ताक पर काव्या नर्सिंग होम को चलाया जा रहा है। बिना रजिस्ट्रेशन के मरीजों का इलाज यहां होता है। शहर के मिशन चौराहे पर चल रहा काव्या नर्सिंग होम, लेकिन किसी की नजर नहीं पड़ती। रोहतास जुड़ रहे हमारे साथ हमारे सहयोगी रोहतास, समझते परे हैं किस तरीके से नियमों के विरुद्ध बिना रजिस्ट्रेशन के एक नर्सिंग होम चलता है और किसी को खबर तक नहीं होती। सी एम ओ साहब क्या कर रहे हैं?
देखिए पंकज, आपके लिए बता दूं, यह जो काव्या यह नर्सिंग होम है, यह पूरी तरीके से अवैध रूप से चल रहा है। इसका ना तो कोई रजिस्ट्रेशन है और फिर भी इसमें मरीजों का इलाज किया जा रहा है।
जी।
और जनपद में एक वारदात हो चुकी थी कृष्णा हॉस्पिटल में, जिसमें जच्चा बच्चा की मौत हुई थी, वो बिना रजिस्ट्रेशन केस था। इसके बाद भी स्वास्थ्य विभाग ने अब तक कोई ठोस कदम नहीं उठाया है और यह लगातार मरीजों का इलाज कर रहा है। और जाहिर तौर पर कहा जा सकता है कि यह किसी न किसी मरीज के लिए घातक साबित हो सकता है, क्योंकि यह बिना रजिस्ट्रेशन के चल रहा है और कोई विशेष डॉक्टर भी इसमें इलाज नहीं करते हैं। पंकज।
रोहतास, सबसे बड़ा सवाल तो यह है कि किसकी सरपरस्ती में यह नर्सिंग होम चल रहा है। बहुत शुक्रिया, आप नजर बनाए रखिएगा।